हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे geometrical meaning of derivative. Last video में, लास्ट लेक्चर में हमने डेरिवेटिव को समझा था। आज हम उसका ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन इंटरप्रिटेशन समझ लेते हैं क्या होता है, ठीक है। क्योंकि कई बार ना हमें डीपली पता भी होना चाहिए कि डेरिवेटिव हम कर रहे हैं तो इसकी क्या वजह है, ठीक है। हालांकि अब आप ये सोचेंगे कि भाई डेरिवेटिव का ये ज्योमेट्रिकल मीनिंग और इसका इंटरप्रिटेशन कोई एग्जाम, हमारे जो कमिंग एग्जाम है मतलब उसमें तो आने नहीं जा रहा है, लेकिन इसकी डीप डाउन नॉलेज होने होने की वजह से मैंने ये आज का लेक्चर बनाया है ताकि आपको पता लग जाए कि इसका बिहेवियर कैसे होता है। और क्योंकि ये छोटा सा ही वीडियो होगा, ज़्यादा बड़ा नहीं, बस एक ज्योमेट्रिकल मीनिंग देखना है डेरिवेटिव का, ठीक है बात। उसके बाद हम एज यूजुअल कंटिन्यू करेंगे अपने क्वेश्चंस और जो भी हमारा मेन टॉपिक्स हैं उन सबको। तो क्या कहता है कि लेट एफ कोई अगर फंक्शन है और वो डिफरेंशिएबल है या डेरिवेबल है एट किसी पॉइंट सी पर ओपन इंटरवल ए बी में, और लेट कर लेते हैं P is any point on the graph. अभी ग्राफ नेक्स्ट पेज पे मैं दिखाने जा रहा हूँ आपको। कोई P पॉइंट है ग्राफ के ऊपर, y equal to y equal to y x और y equal to f x कोई ग्राफ है और उसके ऊपर कोई पॉइंट P है और Q उसके नेबरहुड में या तो थोड़ी सी दूर पे एक दूसरा पॉइंट Q है, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट P एंड Q कुछ इस तरह से हैं, ये वाला पॉइंट Q है और ये वाला पॉइंट हमारा P है, ये वाला पॉइंट P है और ये वाला पॉइंट Q है, ठीक है। तो ये, ये इन इन दोनों को हमने नाम दे दिया P एंड Q। जो अब इनको ज्वाइन करते हैं, ये जो ये जो हमारी येलो कलर की लाइन दिखाई दे रही है ना, ये बेसिकली ये वाली लाइन है आगे तक, इसको हम बाद में एक्सटेंड कर लेंगे, लेकिन पी क्यू को पहले ज्वाइन किया, join P Q and to meet the X axis at S, ठीक है। इस पी क्यू को ज्वाइन करने के बाद हमने इसको एस से यहाँ तक मिला दिया, ओके। मेकिंग एंगल थीटा, ये थीटा एंगल बनाता है with the X axis, okay. Now draw a tangent line at P. अब इस P के ऊपर ये जो P वाला पॉइंट था एक टेंजेंट ड्रॉ किया, टेंजेंट ये वाला टेंजेंट, ठीक है, ये जो है वो टेंजेंट है, ये P के ऊपर टेंजेंट ड्रॉ किया at P with make an angle psi with X axis, okay. ये टेंजेंट ड्रॉ किया था, इसको हमने पीछे तक बढ़ाया तो ये पॉइंट T पे आगे मिलता है और ये एक्स एक्सिस के साथ में साई एंगल बनाता है। और जो P वाला पॉइंट था पी क्यू को मिलाया था, ये वाला इसको पीछे पीछे तक हम ले आए लाइन को ड्रॉ करके, तो ये S पॉइंट पे मिलता है और थीटा एंगल, ये थीटा है भाई, ये थीटा एंगल बनाता है। थीटा को थोड़ा सही से लिख देते हैं, ये हमारा थीटा एंगल है, ओके। एक एंगल थीटा हो गया, एक एंगल हमारा साई हो गया। P M and Q N, ये देखो पी एम ये वाला हमने ड्रॉ कर लिया पॉइंट पी से, ये वाली line dotted line, and Q N ये वाली लाइन ड्रॉ कर लिया हमने क्यू एन, ठीक है। P R perpendicular to Q N, P R ये वाला पॉइंट है, ये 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 जो है ना ये वाला पी आर, ये है पी आर, और ये तो आपको दिखाई दे रहा है दोनों परपेंडिकुलर, तो ये छोटा सा एक ट्रायंगल बन गया हमारे पास पी क्यू आर, ये वाला ट्रायंगल बन गया ना इस पे ये ड्रॉ करने की वजह से, ठीक है। तो क्यू आर क्या होगा, क्यू आर ये वाला देख लो, क्यू क्यू आर ये वाला क्यू आर, क्यू आर क्या होगा, क्यू एन में से आर एन को माइनस करके मिल जाएगा। क्यू एन ये टोटल में से इतने पार्ट को अगर माइनस कर दें भाई, इस टोटल में से हमें क्यू आर फाइंड करना है, इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक की डिस्टेंस फाइंड करनी है। तो सिंपल सी बात क्या है, क्यू एन देख लो कितना है, ये टोटल क्यू एन है, ठीक है। क्यू एन में से हमने आर एन को माइनस कर देंगे तो ये वाला पोर्शन मिल जाएगा, ये वाला पोर्शन मिल जाएगा ना क्यू आर, ये हो गया क्यू आर, ठीक है। अब क्योंकि जितना हमारे पास ये है आर एन है उतना ही हमारा पी एम भी है, तो इसकी जगह हम पी एम लिख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा करने से हुआ क्या बेसिकली, ये देखो ये Q N minus P M जो मिल गया, ये डिफरेंस मिल गया ऑर्डिनेट्स का of P and Q. Ordinates है ना ये वाले दोनों, ये दोनों ऑर्डिनेट्स, ये वाला भी ऑर्डिनेट है, ये वाला भी ऑर्डिनेट, तो इनका डिफरेंस मिल गया हमें, ठीक है। तो इसको हमने लिख दिया F C plus H minus, अभी ये एच क्या है भाई, ये एच ये वाली डिस्टेंस हो गई ना पी एम के बीच की, ये वाली डिस्टेंस एच है, ये वाली यहाँ से आता है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट अगर सी है और ये वाला पॉइंट अगर सी प्लस समथिंग मतलब सी प्लस एच है, ये वाला पॉइंट, ये वाले पॉइंट और ये वाला पॉइंट सी मान लिया, तो ये हो जाएगा सी और ये सी प्लस एच, और फंक्शन हमारा एफ हमने माना हुआ है, तो हम लिख सकते हैं इसको F C plus H minus F C. इसको इक्वेशन फर्स्ट नाम दे दिया। देखो कैसे हम करते जा रहे हैं, बेसिकली इनके हमने जो ऑर्डिनेट्स हैं उनका डिफरेंस निकालना था, इसलिए ये सारा मैकेनिज्म करना पड़ा। तो F C C plus H minus F C इसको हम लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू यहाँ से देख करके, ठीक है बात। इसको हमने इक्वेशन फर्स्ट नाम दे दिया। अब हमने पी आर पे बात करी, पी आर देखो पी आर कहाँ पर है, ये है पी, ये है आर, ये पी आर, ठीक है। P R, P R equal to है O N minus O M, O N minus O M, O तो ये वाला है, इस सारे में से ओ एन में से अगर इस वाले पार्ट को निकाल दें तो ये रह जाएगा ना एम एन, ये वाला जिसको यहाँ पर हम पी आर कह रहे हैं, ये रह जाएगा, वही हमने किया है। ये क्या आ रहा है, difference in abscissas of Q and P, वो डिफरेंस ऑफ ऑर्डिनेट था, ये डिफरेंस ऑफ एब्सिसा है, ठीक है। वहां पर हमने वर्टिकल में देखा था तो डिफरेंस ऑफ ऑर्डिनेट्स आया था, यहाँ पर हमने हॉरिजॉन्टल में देखा है तो डिफरेंस ऑफ एब्सिसा आया है। इनकी वैल्यूज को पुट कर दिया C plus H minus C, तो ये तो एच ही आएगा भाई, ये ये यहाँ से यहाँ तक है ना, ये एन से लेके और तक की दूरी कितनी है सी प्लस एच, इसमें से सी को माइनस कर दिया, ओ से लेके एम तक की दूरी को माइनस कर दिया तो एच ही रह जाएगा, तो ये सिर्फ हमारा एच रह गया, ठीक है, ये हो गया H. Now slope of P Q equal to tan theta, जो पी क्यू है हमारी लाइन और उसका स्लोप टेन थीटा है, और tan theta equal to according to the rule, according to the trigonometrical ratio Q R upon P R, ठीक है। Q R upon P R मतलब क्या होता है, टेन थीटा बराबर कितना होता है, ये जो आपका परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। तो इस वाले एंगल की बात कर रहे हैं हम, थीटा वाले एंगल की, ये वाला एंगल पी क्यू आर, ये वाला, ठीक है ना, जितना एंगल ये है उतना ही एंगल ये है, ठीक है, जितना एंगल ये है उतना ही एंगल ये है। तो पी क्यू आर में ये वाला हमने यहाँ पर देखा तो ये हो जाएगा Q R upon P R, ठीक है।
टेन थीटा के बराबर in triangle P Q R में। तो टेन थीटा इक्वल टू कितना हो गया, अब इसकी वैल्यू जो हमने फाइंड करी थी क्यू आर की वो यहाँ पुट कर दी, और पी आर की वैल्यू जो ये वाली फाइंड करी वो यहाँ पुट कर दी, तो ये आ गया F C C plus H minus F C upon H, ठीक है, ये आ गया। As h tends to zero, मतलब एच जो है बहुत कम होता जाए जैसे जैसे, the point Q approach to the point P along the graph F, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया जैसे जैसे आप ये एच की वैल्यू कम करते चले जाएंगे तो ये पी पॉइंट है ये वाला, ये क्यू नीचे आता चला जाएगा ना भाई, जैसे जैसे आप इसे कम कर रहे हो, यहाँ ला रहे हो कम करके, तो ये क्यू नीचे आ रहा है, मतलब पी की तरफ को टेंड कर रहा है। ये बात यहाँ पर लिखी है, ये बात यहाँ पर लिखी है, h tend to zero the point Q approach the point P along the graph F. Chord P Q, जो कॉर्ड पी क्यू थी become the tangent to the curve at P, thus theta tend to the phi, theta tend to the psi. कुल मिला के बात क्या हो गई, जब ये वाली पॉइंट जो आपको यहाँ पर येलो लाइन दिखाई दे रही है, जब ये क्यू नीचे आता चला जाएगा तो ये वाली लाइन अभी जो ये हमारी सीकेंट है ये टेंजेंट में कन्वर्ट कन्वर्ट हो जाएगी, ये वाला, ये वाली यहाँ पर चली जाएगी, टेंजेंट में कन्वर्ट हो जाएगी। तो इसका मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों बराबर ही हो जाएंगे। अभी तो डिफरेंट है, जब ये नीचे आ जाएगा इसके तो इसके इसी के ऊपर कौन साइड हो जाएंगे ना बेसिकली ये, तो क्या हो जाएगा, ये वाला दोनों एंगल बराबर हो जाएंगे। यही बात मैंने यहाँ लिखी भी है कि थीटा जो है वो टेंड कर देगा साई की तरफ को। ओके, इसी को हम कहते हैं आप बस टेन साई, उसको क्योंकि थीटा को हम साई की तरफ को टेंड करा तो टेन साई लिख सकते हैं। Tan psi equal to then theta tends to P, tan theta equal to limit h tends to zero, जब एच जीरो को टेंड कर रहा था F C plus H minus F C upon H, इसी को आप एफ डैश सी कहते हैं, मतलब किसी पॉइंट सी के ऊपर फंक्शन का डेरिवेटिव। ये उसका ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन हो गया, इंटरप्रिटेशन हो गया। Hence the derivative of f at c is the slope of the tangent. The derivative of c, the, the derivative of f at point C is the slope of tangent to the curve y equal to x at the point C और f of c। ठीक है, ये स्लोप होता है टेंजेंट का टू द कर्व के ऊपर y equal to f x के ऊपर एट द पॉइंट, किस पॉइंट के ऊपर, c और f of c। ठीक है बात, ये था इसका ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन। नोट में एक मैंने यहाँ पे बात लिख दी है, from the above interpretation we can see, we can say that if f is differentiable on open interval ab, then at any point of AB curve has a unique tangent. Okay, तो कर्व के पास यूनिक टेंजेंट होगी, डिफरेंशिएबल तभी होगा अगर यूनिक टेंजेंट होगी। इसीलिए हम ये कहते हैं कि जहां पर पीक पॉइंट आ जाएगा, समझ रहे हो, जहां पर पीक पॉइंट आ जाता है वहां पर मोर देन टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं आप, एक साथ टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं। इसका मतलब ये हो जाता है कि वहां पर वो फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं रहेगा। डिफरेंशिएबल होने के लिए यूनिक टेंजेंट होना का होना ज़रूरी है, आवश्यकता है उसकी कि वो आ, मतलब हमारे पास यूनिक टेंजेंट हो हर एक पॉइंट से। ठीक है, अगर एक से ज़्यादा टेंजेंट ड्रॉ कर पा रहे हैं तो इसका मतलब फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है at that point. That is the reason why कि The sharp point, the sharp point has no derivative at point C, at point that at, at the point where the curve is sharp. Okay, तो जहाँ पर हमारा कर्व शार्प हो जाता है, जैसे मॉड एक्स का लेते हैं, वहाँ पर इसलिए डेरिवेटिव नहीं होता क्योंकि वहाँ पर हम इनफाइनाइट जो टेंजेंट है वो ड्रॉ कर सकते हैं। ओके, आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। And if you like the content please like and subscribe the channel. अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर भी करें। जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि ये CSIR NET JRF, IIT JAM और GATE मैथमेटिक्स के सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। सारा का सारा वही सिलेबस कवर कर रहे हैं यहाँ पर हम, ठीक है। सो ज़्यादा से ज़्यादा इसके से बच्चों का फ़ायदा हो सके इसलिए आप इसको अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर भी करें। Okay, okay guys, thank you so much. And हम नेक्स्ट वीडियो में फिर से दोबारा से मिलते हैं आपसे। इससे आगे इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं अभी, ठीक है, और नेक्स्ट टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। Okay, thank you again.